नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का हमारे इस चैनल भगवान लोग पर दोस्तों अगर आप भी अपनी लाइफ में कुछ नया सीखने की चाह रखते हैं तो इस चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें दोस्तों जैसे जैसे दिवाली नजदीक आ रही है वैसे वैसे उट्सुकता बढ़ रही है क्योंकि यह त्योहार साल का सबसे मुख्य त्योहार है तो दिवाली के खास त्योहार पर आपको कुछ विशेश जानकारी होनी जरूरी है आज आप लोगों को दीपा वली धनतेरस किसके संपूर्ण जानकारी बताऊंगा। क्या खरीदना चाहिए, क्या नहीं खरीदना चाहिए, क्या करने से बचे, जिससे हमारे घर में अन्धन की बढ़ोत्री हो। सारी जानकारी इस वीडियो में मैं आप लोगों को विस्तार से बताऊंगा, इस वीडियो को ध्यान से देखें, हमारे हिंदु धर्म में दीपावली का त्योहार बहुत ही जियादा धूम धाम से मनाए जाते हैं. ये पांच त्योहार कहे जाते हैं. धन तेरस के दिन से जो पांच दिवसीय त्योहार है शुरू होता है और भाई दूज के दिन इसका समापन होता है। कैसे थोड़ा सा जान लीजिए, पहला जो होता धन तेरस दूसरा जो होता है वह चौधस जो नर्क चतुरदशी होते हैं, उस दिन और उसके पश्चात होते हैं, दीपा वली अर्था दिवाली की रात इसके पश्चात आते हैं, गोवर्धन पूजा, फिर भाई दूज किस तरह से पांच दिवसीय त्योहार कहा जाता है, इसमें पांच दिन पूजा करते हैं, चलिए, इस बारे में तो 10 या 11 नवंबर की मनाई जाएगी, आप में स अधिकतर लोग कॉमेंट करके पूछ रहे थे, तो देखें, तो दीपा वली का त्योहार है, 10 नवंबर को है, और दीपा वली के दिन, खास कर लक्ष्मी जी, गनेश जी और कूबेर जी, इनकी पूजा अर्चना अवश्य करना चाहिए, इस दिन मा कृपा हासिल करने के लि की देवी घर में, सदा के लिए आपके घर में वास कर जाती है, जिससे आपके घर जो है, सदैव, धन, वैभव से परिपूर्ण बना रहता है, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले, जानकारी बताने से पहले, विस्तृत एकदम विस्तार से जानकारी बताने से पहले, सभ कि दोस्तों, ऐसा जाता जो कच्चे चने की दाल से महालक्ष्मी को अर्पित करने के पश्चात, इस दाल को पीपल के पेड़ पर चढ़ा करके आ जाते, तो जीवन भर मालक्ष्मी की कृपा बनी रहती। इससे महालक्ष्मी बहुत प्रसन्न होती है और आपको अन्न धन एव कार्तिक माह की कृष्ण पक्ष की त्रयोदशी तिथी को धन तेरस के नाम से जानते हैं, इस दिन धन वंत्री देव लक्ष्मी जी और कुबेर देव की हम पूजा अर्चना करते हैं, और इस दिन कोई भी सामान खरीदना बहुत ही ज्यादा शुब समझा जाता है। धार्म इस दिन बरतन खरीदते हैं, सोने चांदी खरीदते हैं, वाहन खरीदें, इस दिन जो भी चीज खरीदते हैं उसमें तेरह गुना ज्यादा बड़ोतरी होता है, इसे काफी लंबे समय तक हो सकता है, तो धन तेरस दो हजार तेईस में कब है, तो पंचांग के अनुसार इस दिन सोना, चांदी, बरतन, आदी जो खरीच सकते हैं, चलिए इस जानते हैं, दीपा वली से पहले घर से कौन सी पांच ऐसे वस्तू हैं, जिसे घर से निकाल देना चाहिए, नहीं तो मा लक्ष्मी आपके घर में प्रवेश नहीं करेंगे, मैं क्योंकि हर वीडियो में बता चुका मा, लक्ष्मी धन तेरस और डीपा वाली दिन, हर एक व्यक्ति के द्वार में जाती माम लक्ष्मी और उसकी बहन को लक्ष्मी, यदि अभी घर में पवित्र वातावरण सुगंधित, आपने धुप जला करके रखे, आपने अपने घर में गंगाजल का तो बिना पूछे, महा लक्ष्मी आपके घर में प्रवेश कर जाती है, जिस घर में प्रवेश कर जाए, फिर ऐसा घर में धन की कमी नहीं होती, और घर में कूडे हैं, करकट हैं, गंदगी चीजों से घर में उनकी बहन को लक्ष्मी प्रवेश कर जाते हैं, प्रवेश कर तो उनके साथ में दूख, दरिद्रता उनके पीछे पीछे आती है। नकार आत्मक्ता का प्रतीक समझा जाता है। वास्तु दोश लाते हैं और जिसके घर में वास्तु दोश लग जाए। फिर ऐसे घर की कभी भी तरक्की नहीं होती तो साफ सफाई के दौरान जो पुरानी घड़ी है बिलकुल ही। इसे आप दिवाली से पहले घर से बाहर हटा दे। इस महालक्षमी नाराज होती है। तीसरा चीज इसे नोट करके रखे एलेक्ट्रोनिक सामान दीपावली। देखे जो रोशनी का त्योहार समझा जाता। देखिए मालक्षमी वही निवास करती। जहां अंधेरा ना हो तो ऐसे में यदि आप घर की जो आपको लाइट खराब है बिलकुल ही हटा दीजिए या फिर उसे बनवा लीजिए और घर में अपने ढंग से परंतु मत रख दे देना। और जहां पर आपके घर में अंधेरा वहां दीप से भी उसे प्रज्वलित करके प्रकाशमान बना दीजिए। क्योंकि जो दीपावली का त्योहार है इसे प्रकाश का त्योहार समझा जाता है। इसके पश्चात है फटे जूते, चपल, अच्छा खाना और पहनना यह दिखे संपदा की निशानी मानी जाती है। परंतु यदि आप फटे पुराने जूते चपल अपने घर में रखते हैं तो शास्त्रों के अनुसार इसे अनुचित समझा जाता है। फटे जिद्रता की तरफ कभी भी मा लक्ष्मी अपनी कृपा नहीं बरसाती तो दीपावली के दिन फटे जूते हैं। चपल है फटे सामगरी बिलकुल ही अब घर में यूजना करें और एक बात का खास ध्यान रखना। घर के मुख्य द्वार पर जूते चपल दीपावली के द भाग्य ये दोनों बसते हैं और देवी देवता कभी भी किसी के जूते चपल लांग करके घर में प्रवेश नहीं करती। तो कदापी आप जो है डीपावली के दिन या फिर धन तेरस के दिन अपने घर के मुख्य द्वार पर फटे जूते चपल बिलकुल मत रखना। अन आप ही इसे जल में प्रवाहित कर दीजिए और यदि आप इन्हें तो किसी पवित्र धारा जो नदी है उसमें बहादे तो इसका क्या फाइदा होगा आपके घर में महालक्ष्मी प्रवेश कर जाएंगे तो यह भी दीपावली की कुछ पहले हटाए जाने सामगरी के बार अब आईए इस वीडियो में जानते हैं धन तेरस पर कौन सी चीज को खरीदना चाहिए जो की बहुत ही शुब समझा जाता है वीडियो को ध्यान से देखना और कॉमेंट बॉक्स में जय महालक्ष्मी नहीं लिखे तो जय महालक्ष्मी अवश्य लिख देना एक साल तक महा लक्ष्मी की कृपा बने रहेंगे आपके घर में अन्धन की बढ़ोतरी 13 गुना बढ़ेगी तो धन तेरस के दिन सोना चांदी आभूशन बरतन की खरीदारी करना बहुत ही शुब समझा जाता है धन तेरस के दिन इन चीजों को खरीदने से घर में लाने से खुशहाली ब पने रहते हैं। यदि आप यह खरीदने में समर्थ नहीं हैं तो धन्तेरस के दिन सोना, चांदी के अलावा पीतल के बरतन को भी जो आप खरीद करके घर में ला सकते हैं। वीडियो को आधे बीच में छोड़ कर मत जाना। अधूरे ग्यान सदैव खतरनाक साबित होते हैं। यहाँ पर अच्छे अच्छे जानकारी आप सभी दर्शकों को मिलेंगे तो धन्चांदी का सिक्का खरीदना अत्यंत शुब समझा जाता है। अत्यंत शुबहता दर्शन हिंदु धर्म को मा लक्ष्मी का स्वरूप समझा जाता है। देखिए जो जाडू है मा लक्ष्मी का स्वरूप समझा जाता है। जो कचरे होता है इसे राहू का प्रतीक समझा जाता है। तो मा लक्ष्मी का वास होता है धन तेरस के दिन। जाडू खरीदने से घर में सुक समरिद्ध का आगमन होता है। साथ ही दरिद्रता दूर होती आप माने या ना हमारे एक क्योंकि काफी लंबे समय से जाडू की सेवा किया पहुँचेंगे। जाडू की सेवा कैसे कर सके। जाडू को मा लक्ष्मी का स्वरूप समझा जाता है। उन्होंने कहा साधक है कि लंबे समय तक जाडू की सेवा की और आज वह करोडपती बन चुके। अर्थात कहने का मतलब है कि माता लक्ष्मी की कृपा से उनके घर में आना धन की। ऐसे बड़ोतरी हुई आप जिसकी आप कामना भी नहीं कर सकते। कलपना भी नहीं कर सकते। धन तेरस के हो सके तो गोमती चक्र बिल्कुल ही खरीद करके ला सकते। और धन तेरस के दिन श्री यंत्र खरीदना शुब समझा जाता है। अब इसके पीछे कारण बता दो, जो यंत्र होता है देवी देवताओं के होते हैं। मैं हर दिन वीडियो में बताता हूँ, आप सभी दर्शकों को जो देवी देवता जिस तरह के अत्यंत रहे थे, जिनकी पूजा करते उस देवी देवता के उसके प्राण बसे होते हैं। जो श्री यंत्र है, ये मालक्षमी का स्वरुप माने गए हैं, तो श्री यंत्र में महालक्षमी के प्राण बसते, महालक्षमी की शक्ती बसते हैं, तो धन्तेरस के दिन श्री यंत्र खरीद करके लाते हैं, या फिर धन्तेरस से दीपावली की विधिविधान से पूजा कर पूजा करने के पश्चात आप अपने पूजन रूम में रखते हैं, तो जब तक आप इनके दर्शन करते रहेंगे, आपके घर के लोग इनके दर्शन करते रहेंगे, तब तक आपके घर में धन की कमी नहीं होगा। स्वथा ही इनके क्रिपा आपके घर में धन की बढ़ोतरी होगा, कभी भी धन की कमी नहीं होगा, निरंतर इनके उर्जा से, निरंतर इनके क्रिपा से आपके घर में धन का प्रभाव होता रहेगा। सभी तरह के लौकिक और अलौकिक, अब कुछ सुखों की प्राप्ति होग आईए इस वीडियो में विस्तार से बता दू। सुबह देर तक ना उठना क्योंकि यह जो दिन होता है लक्ष्मी हासिल करने का समय होता है। आई बुजर्गों का अवश्य करें बिल्कुल। आप इनका अनादर मत करना। मा लक्ष्मी कुपित होकर आप इनका आदर करते तो आपके घर से प्रस्थान कर देगी। क्योंकि जो बुजर्ग देवी देवताओं के अपमान करते तो मा लक्ष्मी रुष्ट हो जाती है। हो सके। तो इस दिन सुबह उठकर के अपने माता पिता का प्रणाम करे। अपने बड़े बुजर्ग प्रणाम करे। सदा मा लक्ष्मी को प्रसंद रहेंगे और दीपावली दिन घर में गंदगी। जैसे की कूडा करकट पड़े रहेंगे ऐसे मा लक्ष्मी नाराज होती बिलकुल। इस दिन आप साफ सफाई करके अपने घर का वातावरन पवित्र रख लेना जाडू के इस दिन पूजा कर लेना और इसे उत्तर दिशा में अवश्य रखना। उत्तर दिशा को देवता की दिशा कहा जाता है और जाडू को इस दिन पैर से मत लगने देना। इससे मा लक्ष्मी नाराज होती है बिलकुल ही जाडू को अपने पैर मत लगने देना क्योंकि जाडू को लक्ष्मी का स्वरूप समझा जाता है और आप पैर से जाडू को कूद रहे हैं तो जाडू को नहीं आप मा लक्ष्मी को कूद रहें इसे मा लक्ष्मी कुपित हो सक देखें तो लक्षमी माता है जितना जल्दी प्रसन्न होती है उतना जल्दी गुस्सा हो जाती इसलिए लक्षमी का स्वभाव चंचलता कहीं गई है। लक्षमी को अपने घर से भगा दे फिर ऐसे में गरीब हो जाते हैं पौरानिक ग्रंथों में कहा गया है अंधेरा होने के पश्चात घर में जाडू इस दिन मत लगाना। लगा सकते हैं। इस दिन क्या नहीं खरीदना चाहिए। देखिए जो डीप अवाली है धन तेरस है। इस दिन कुछ ऐसी सामगरी है जिसे खरीदने से हमारे धर्म शास्त्रों में मना किया कि यदि आप इन सामगरी को खरीद करके लाते हैं तो ये आपके जीवन में दुर भाग्य लाती जिस तरह कुछ सामगरी को खरीद करके लाते आपके घर सो भाग्य लेकर आती है। क्योंकि स्टील में राहू का वास समझा जाता है और जिसमें राहू का वास ना जाए वह चीजों को आप खरीद करके लाते तो आपके घर में बिलकुल ही कला एवं कलेश उत्पन करती है दीपा वली मुहूर्त खरीद करके नहीं लाना चाहिए पुरातन काल में तांबा पीतल के बरतन लेने की परंपरा थी जो की शुद्ध धातु की होते थे परंतु समय के साथ में लोग स्टील के बरतन लेने लगेंगे स्टील के बरतन किसी कारण वश खरीद करके ला रहे हैं उसमें थोड़ा सा गेहू या चावल डाल दीजिए उस जो दीपावली के दिन होता है, काले रंग के कपड़े नहीं करना चाहिए, नहीं काले रंग की कोई सामान है, ये बिलकुल ही खरीद करके घर में नहीं लाना चाहिए, क्योंकि जो अमावस्या का दिन होता है, काली शक्तियों का दिन होता है, काले रंग की कोई भी चीज आप चाकूँ आफिर धारदार हथियार कहे गए। इन हतियारों को भी घर में खरीद करके लाने से बचना चाहिए। इस दिन यदि आप धन 13 के दिन धनिया घर में खरीद करके लाते हैं और धनिया का छिड़काव का थोड़ा सा इत्र डाल करके रात्रिकालीन 8 बच कर 30 के पश्चात में यदि आप अपने घर में पूरे माता भी बता दूं।। गुलाब की जो इत्र होती है, ये महालक्ष्मी बहुत प्रसन्न होती, तो गुलाब की तरह का थोड़ा सा बंध इत्र डाल करके घर में थोड़ा सा चीटा मारते हैं। तो पूरे घर आप साल भर तक आपके घर में धन की कमी कभी भी नहीं होगी। आपके घर अन्न धन से भरे रहेंगे, पश्चात में इस धनिया को आप किसी भूमी में जाकर। क्या आप इसे लगा सकते हैं। खुदाई करने के आप लगा सके, जैसे जैसे धनिया में वृद्धी होते रहेंगे, जैसे जैसे धनिया में पेड़ पौधे उगाएंगे, वैसे वैसे आपकी उन्नती शुरू कर सकते हैं, बाद में आप इसे अपने खाने में उपयोग अवश्य कर सकते हैं, यदि आप भी अपना अध्यात्म उन्नति करना चाहते हैं, तो दीपावली और धन्तेरस के दिन ये उपाय अवश्य करें, तो यह थी आज की खास जानकारी, आशा है कि आज की इस प्रस्तुती में बताई गई जानकारी आपको अच्छे से समझ आ गई होगी, वीडियो अच्छा लगा हो तो एक लाइक अवश्य कर दें, धन्यवाद वीडियो के अंत तक बने रहने के लिए